Hello and very good evening everyone, once again welcome to Unacademy BPSC. क्या हाल, कैसे हैं आप सब? और कल से हम सबने एक नई शुरुआत करी है साथियों, और इस शुरुआत का नाम है monthly current affairs revision session. साथियों, इस सेशन में हम लोग 200 प्लस क्वेश्चंस देखते हैं जो नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स पे आधारित है और अपकमिंग सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो अभी क्लास में जितने भी बच्चे लाइव हुए हैं, एक बार जल्दी जल्दी से आप लोग सेशन को लाइक कर लीजिए और अपने सभी साथियों के साथ शेयर कर दीजिए। तुरंत क्लास की शुरुआत करेंगे। और जैसा कि आपको पता है, इस सीरीज में हम लोगों ने कल अप्रैल 2023 में 200 से प्लस क्वेश्चंस हमने देखा है। आप प्लेलिस्ट पे जाइएगा, वहां पे monthly current affairs का प्लेलिस्ट बना है, उसको जरूर देख लेना। और एग्जाम से पहले आप सभी बच्चे इंश्योर करिएगा कि आप लोग एक बार फास्ट फॉरवर्ड करके जल्दी जल्दी से सेशन को रिकॉल कर लेना, आपके रिवीजन में बहुत सहयोग यहां से मिलेगा। ओके, तो साथियों सेशन की शुरुआत करते हैं और एक बार मैं चेक कर लेता हूं कि मैं क्लियरली ऑडिबल हूं, आप हमें अच्छे से सुन पा रहे हो या नहीं। आ, बहुत बहुत स्वागत है सभी बच्चों का। Very very good evening to all of you, स्वागत है। चलिए तो सेशन की शुरुआत की जाए। आप सब तैयार हो? एक बार थम्स अप करके जल्दी से बताओगे कि we are ready to rock. March 2023 Bihar सहित current affairs, BPSC और अन्य सभी परीक्षाओं के लिए साथियों ये सेशन बराबर रूप से महत्वपूर्ण है। दो आ, मुझे 25 बच्चे अभी लाइव दिख रहे हैं। आ, इसका PDF नहीं मिला है। PDF अप्रैल 2023 का मैं आपको सेशन का PDF आपको एक ही साथ में टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, फिर मार्च का भी डाल दूंगा, ठीक है। तो सारे PDF आपको मिल जाएगा, don't be worried about it. PDF आपको एक साथ मिल जाएगा। PDF टेलीग्राम चैनल पे आप लोग अपडेटेड रहना। मैं क्लास के बाद कल वाला जो सेशन हुआ था उसका PDF और फिर मार्च का PDF सब मैं एक साथ वहां पे डाल दूंगा। चलिए, कमाल है, बहुत बेहतर, वेरी वेरी गुड। और जितने भी बच्चे लाइव हुए हो, एक बार फटाफट से क्वेश्चंस को देखते चलना, जल्दी जल्दी से बनाते चलिएगा। और साथियों, अगर हौसला और समझ हो तो दुनिया की कोई भी हालत आपको, आप पर कभी हावी नहीं होगी, है ना। दुनिया में विकट परिस्थितियां आती जाती रहेंगी साथियों, दुनिया में विकट परिस्थितियां आती जाती रहेंगे, लेकिन आप अपनी हौसला को बनाए रखना, आप अपनी हौसला को बनाए बनाए रखना, आप अपने धैर्य को बनाए रखना, आप पर कभी कोई हालत हावी नहीं होगा। और जीतेगा वही जो जी जान से लड़ेगा और जो अंत तक लड़ेगा, है ना। तो इसी के साथ हम लोग सेशन की शुरुआत करेंगे और पहला सवाल आपके शासन हो, के सामने होगा साथियों कि इटली के प्रधानमंत्री के पद पर किसकी नियुक्ति हुई है। आज के सेशन का ये पहला सवाल आपके सामने, सभी बच्चे जल्दी जल्दी से कमेंट करते चलोगे। पहला प्रश्न आपके सामने है कि इटली के प्रधानमंत्री के रूप में किसकी नियुक्ति हुई है, इटली के नए प्रधानमंत्री का नाम क्या है, जल्दी से कमेंट करके बताओगे। तो साथियों इटली के नए प्रधानमंत्री का नाम है जियोर्जिया मेलोनी, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहे हैं, दिख रही हैं और स्क्रीन पे आप इन्हें देख सकते हो। अगला सवाल फिर से आपके सामने होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 फरवरी को कर्नाटक में किस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? साथियों, कर्नाटक में किस हवाई अड्डे का उन्होंने उद्घाटन किया है? आज रिजल्ट आया कर्नाटक का और आप सभी बच्चों ने देखा होगा कि वहां पे जो रूलिंग पार्टी थी बीजेपी, उनकी सरकार अब नहीं रही, कांग्रेस की सरकार आ गई ना, यही ना लास्ट अपडेट है वोट का। तो ये लोकतंत्र है और जनता का वोट के आधार पर सरकारें बनती बिगड़ती हैं। हम सबके लिए केवल एक सूचना है, महज एक जानकारी है। Shivamogga airport is absolutely right answer, बहुत बेहतर। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, अगला प्रश्न हमारे सामने होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, यह किस महान वैज्ञानिक का जन्म दिवस है? सभी बच्चे कमेंट करोगे, किस महान वैज्ञानिक के जन्म दिवस को साथियों वैज्ञानिक दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा CV Raman and option number A is absolutely right, CV Raman is right answer. आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि सर्वश्रेष्ठ फीफा खिलाड़ी 2022 का पुरस्कार किसने जीते हैं? सर्वश्रेष्ठ फीफा 2023 का पुरस्कार किस प्लेयर ने अपने नाम कर लिया है? तो उस प्लेयर का नाम है लियोनेल मेसी। आप में से मैक्सिमम लोग उनसे परिचित होंगे, स्क्रीन पे आप इन्हें देख भी सकते हो और उन्हें चुना गया है सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर ऑफ द ईयर। आगे बढ़िए, महिलाओं में फुटबॉलर ऑफ द ईयर के रूप में किसे चुना गया है? महिलाओं में साथियों फुटबॉलर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन फीफा में किसने किया है महिला वर्ग में? तो इस प्रश्न का सही उत्तर जो है एलेक्सिया पुटेलस होगा। हाँ, Alexia Putellas, option number C is right answer. आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेन की थी ये, डब्ल्यू ट्वेंटी की स्थापना बैठक कहां पर की जा रही है? फरवरी में विमेंस ट्वेंटी, महिला ट्वेंटी बैठक कहां पे प्रपोज्ड है? It will be it was host in which city. ये तो हो गया आयोजन, आपको कमेंट करके बताना है कहां पे हुआ है। तो साथियों ये हुआ है छत्रपति संभाजी नगर, और जिसका पुराना नाम जो था स्टूडेंट, जिसका पुराना नाम जो था छत्रपति शिवाजी नगर, जिसको पहले बोलते थे औरंगाबाद, हाँ, तो उसी का नाम परिवर्तित हुआ महाराष्ट्र में, वहीं पे आयोजन हुआ है। UIDAI द्वारा जारी AI चैटबॉट का नाम क्या है? AI चैटबॉट, साथियों अब आप अगर UIDAI के वेबसाइट पे जाओगे तो वहां एक चैटबॉट मिलेगा जो आपको अगर कोई क्विक रिस्पॉन्स चाहिए तो आपको वहां पे चैटबॉट प्रोवाइड कर देगा। उसका नाम है Aadhaar Mitra and option number B is absolutely right. आगे बढ़िएगा, इंटरनेशनल क्रिकेट में 100 टेस्ट मैच खेलने वाले भारत के तेरहवें खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तेरहवें खिलाड़ी का नाम साथियों जो 100 टेस्ट मैचेस खेल लिया है, तो उस प्लेयर का नाम है चेतेश्वर पुजारा। स्क्रीन पे आप इन्हें देख सकते हो, चेतेश्वर पुजारा 100 टेस्ट मैच खेलने वाले भारत के तेरहवें प्लेयर हो गए हैं। चलिए आगे है कि टीम इंडिया के मुख्य चयनकर्ता ने अपने पद से रिजाइन दे दिया है, उसका नाम क्या है? किसने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, रिजाइन दे दिया है? सभी बच्चे कमेंट करके बताओगे।
बहुत बेहतर, वेरी वेरी गुड। एंड सही उत्तर हो जाएगा चेतन शर्मा ना। एक स्टिंग हुआ था जिसमें इन्होंने कई सारी बातें कर दी थी। पहला सुंदरवन पक्षी महोत्सव का आयोजन हुआ, इसमें कितनी स्पीसीज पक्षियों की शामिल हुई हैं, कितनी स्पीसीज पक्षियों की शामिल रही हैं, इसमें इसे कमेंट करके बताना है। साथियों पहला सुंदरवन पक्षी महोत्सव में पक्षियों का 145 स्पीसीज शामिल हुआ है। वेस्ट बंगाल सुंदरवन क्षेत्र में इसका आयोजन किया गया है। आगे बढ़ोगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए कि किन शहरों में डॉक्टर मनसुख मंडाविया द्वारा इफ्को नैनो यूरिया लिक्विड संयंत्र का उद्घाटन हुआ है। बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल है। नैनो लिक्विड यूरिया का इनोग्रेशन साथियों किस शहर के अंदर किया गया है, ये आपको कमेंट करके बताना है। तो जल्दी से सभी बच्चे कमेंट करेंगे। एंड सही उत्तर है आंवला और फूलपुर। कौन से शहर है भाई? आंवला और फूलपुर, जहां पे इसका इनोग्रेशन किया गया है। तो इसके बारे में आप प्रॉपर जानकारी रखेंगे। और ये दोनों शहर स्टूडेंट उत्तर प्रदेश में पड़ते हैं, वहीं पे इसका इनोग्रेशन किया गया है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है कैबिनेट के द्वारा कितनी नई आईटीबीपी बटालियन स्थापित करने का सलाह दिया गया है, सुझाव दिया गया है। आईटीबीपी के साथियों कितने नए बटालियन एस्टैब्लिश किए जाएंगे जिसके सलाह मिले हैं, तो इस पे सात नए बटालियन की स्थापना की बात करी गई है। उसके बाद प्रश्न है कि भारतीय नौसेना का जहाज का नाम क्या है जिसने हाल ही में नेवल स्टाफ प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार द्वारा ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र जो है उसको प्राप्त कर लिया है, उसका नाम क्या है? चलिए बहुत बेहतर, वेरी गुड। और आप में से सब आ, मैं देख रहा हूं कि कुछ गलतियां भी हो रही है, लेकिन मैक्सिमम सवालों पे आप लोग बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हो। I N S Nireekshak is right answer. Uday Roop Singh, Chandni था, ताहा, सुभाष, साइका, मिश्रा जी, Anushka, Sheetal, Abhishek, Mahi very good, Manju, Anushka, Manisha अच्छा प्रयास कर रहे हो, हाँ वेरी गुड आप, माही वेरी गुड, जगमोहन बहुत अच्छा प्रयास है। आगे बढ़िए, अगला सवाल होगा कि शोधकर्ताओं ने एक इंडो जर्मन टीम द्वारा किस राज्य में बिना आंखों और रक्त लाल शरीर वाली कैटफिश की एक नई प्रजाति जिसका नाम है होरा ग्लैनिस पापुली की खोज कर डाली है। इसका खोज कहां पे हुआ स्टूडेंट? आप इस कैटफिश को यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो, इसकी खोज कहां पर की गई है। तो साथियों इसका खोज हुआ है केरला के अंदर, and option number C is right. Next question है, उस कंपनी का नाम बताओ जिसने हाल ही में भारत में नागरिक उड्डयन महानिदेशालय से स्वदेशी रूप से विकसित ब्लैक बॉक्स के लिए भारतीय तकनीकी मानक आदेश की मंजूरी प्राप्त करी है। साथियों जो डीजीसीए है, director general of civil aviation, उसने उसके साथ ब्लैक बॉक्स के निर्माण के लिए किसने समझौते किए हैं, उस कंपनी का नाम क्या है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उस कंपनी का नाम है H A L Hindustan Aeronautics Limited, और उसने ये समझौते पे हस्ताक्षर करे हैं।
आगे बढ़िएगा, अगला प्रश्न होगा कि उस कंपनी का नाम बताओ जिसने भारत के सटीक ड्रोन के विकास के लिए स्लोवाकिया की मैजिक ट्रेडिंग कॉरपोरेशन इंक के साथ समझौते किए हैं, उस भारतीय कंपनी का नाम क्या है? तो साथियों ड्रोन बनाने वाली उस भारतीय कंपनी का नाम है गोपालन एरोस्पेस। हाँ, गोपालन एरोस्पेस। आप लोग लाइक करने में कमी मत छोड़िए। हाँ, मैं आपको बीच में डिस्टर्ब नहीं करूंगा क्योंकि मुझे खुद, मैं एक स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से सोचता तो मुझे लगता है इट्स वेरी इरिटेटिंग कि बीच बीच में मैं बोलूँ लाइक करो, शेयर करो, इवन आप पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करिए। लेकिन लाइक इसलिए करें क्योंकि ताकि यूट्यूब पे इसके फीडबैक अच्छे जाए कि भाई ये सेशन उपयोगी है। तो एक बार आप लोग लाइक कर लेना सभी लोग। ऑल राइट, नेक्स्ट है कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जिसने हाल ही में ग्रामीण विकास मंत्रालय के साथ समझौता किया है, साथियों वो उस कंपनी का नाम क्या है, इस ई कॉमर्स कंपनी का नाम, तो वह है मीशो। सबसे सस्ता और सबसे <laughs> बढ़िया है ना। तो मीशो ने गिरिराज सिंह की मंत्रालय ग्रामीण विकास के साथ समझौते कर डाले हैं। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड किसके नाम रहा? सबसे ज्यादा विकेट किस प्लेयर ने ले, ले लिया है, ये रिकॉर्ड किसके नाम है? तो पाकिस्तान की बॉलर है जिनका नाम है निदा डार, और स्क्रीन पे आप इन्हें देख सकते हो। निदा डार जो है सबसे ज्यादा विकेट लेने वाली महिला क्रिकेटर हो गई टी ट्वेंटी में। और आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट हमारे सामने जानकारी होगा कि कतर ओपन टेनिस टाइटल में किस खिलाड़ी ने जीत दर्ज किया है? कतर ओपन टेनिस में किस प्लेयर ने जीत दर्ज करी है, उनका नाम क्या है, उस प्लेयर का नाम क्या है? तो साथियों वह है रसिया के डैनियल मेदवेदेव, और इन्हें आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जारी इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स में भारत की रैंक क्या दर्शाया है, इंडिया का रैंक क्या रहा है? आईपी इंडेक्स में भारत का स्थान क्या रहा है? आईपी का मतलब साथियों इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, हाँ, बौद्धिक क्षमता सूचकांक में भारत का स्थान क्या रहा है? तो भारत का स्थान इसमें क्या रहा है, आपके कमेंट का मैं इंतजार कर रहा हूं, और आप में से अधिकांश लोगों ने सही उत्तर किया, India got forty second rank, forty second rank. हाँ चलिए, इसमें आ, सबसे पहला रैंक जो है स्टूडेंट वह है अमेरिका का पूछा जाएगा, दूसरा रैंक है यूके का, और तीसरा रैंक है फ्रांस का। यानी कि यहाँ पे जो लोग हैं अमेरिका में, यूके में और फ्रांस में, ये बहुत ही इंटेलेक्चुअल है कंपेयर टू इंडिया। और मैं इसे नहीं मानता हूं, मुझे लगता है कि दुनिया के सबसे ज्यादा जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं वो इंडिया में ही है। <laughs> हो सकता है मैं इंडियन हूं इसलिए गलत हूं, बट आप लोगों को क्या लगता है भारत के लोग जो है वो कम बौद्धिकता कम है क्या हमारे यहाँ?
मुझे थोड़ा थोड़ा लगता है क्योंकि यूट्यूब के ऊपर आके देखता हूँ तो जो फालतू वीडियोज होते हैं उस पर ज़्यादा व्यूज होता है, या कुछ भी मतलब इस मैसेज को तेरह लोगों को भेज दो तो तुम्हें नौकरी हो जाएगी कल के दिन में। और ये नहीं कोई बोलता है कि भाई तुम डेली तेरह पेज पढ़ो तो शायद तेरी नौकरी हो जानी है। शॉर्ट वीडियोज में ऐसे ही कुछ कुछ है, तो बहुत भीड़ है हमारे यहाँ। हाँ, बट मैं फिर भी मानता हूँ कि इंडियंस आर वेरी इंटेलेक्चुअल और वो तो है ही। अच्छा, आप यहाँ पे देख सकते हो कि जितना भी इंडेक्स है ना उसमें इंडिया का रैंक हमने मेंशन कर दिया है, तो आप लोग इसको PDF से कलेक्ट कर लेना। हाँ, जैसे ग्लोबल हंगर इंडेक्स भारत का स्थान 107 है, हेनले इंडेक्स भारत का स्थान पचासी है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 40 number, global pension index 40 rank, खाद्य सुरक्षा में 68, वैश्विक शांति में 135। तो ये वाला पूरा लिस्ट मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा। हाँ, टोटल इसमें आप देखिएगा रिपोर्ट में 34 रिपोर्ट है, देख रहे हो ना। टोटल इसमें 34 अलग अलग सूचकांक इंडेक्स है जिसमें भारत के रैंक और विश्व के टॉप थ्री रैंक जो है वो सारी चीजें उसके अंतर्गत शामिल हैं। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, ऑल राइट, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट हम लोग एक सेट और अभी कई सारे क्वेश्चंस देखने वाले हैं जल्दी जल्दी से। हाँ, अभी प्रश्नों का यहाँ पे पूरा का पूरा पिटारा लगने वाला है, खुलने वाला है, तो चिंतित नहीं होना है, बस क्वेश्चन को उड़ाने का प्रयास करना है, जितना जल्दी जल्दी उड़ा सको। जो जितना प्रश्न उड़ाएगा वो उतनी चीजें सीखेगा। चलिए, बहुत बेहतर। और पहला सवाल आपके सामने होगा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़े, बनाने का प्रयास करिए। चलो, पहला सवाल है स्टूडेंट, महिला प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट कहां पर होगा? महिला प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट कहां पर होगा? तो महिला प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट का जो आयोजन होना था स्टूडेंट, ये मुंबई के अंदर है एंड ऑप्शन नंबर बी आयोजन हो भी गया। अभी जैसे पुरुषों का आईपीएल हो रहा है ना, उसी तरह से महिलाओं का आईपीएल हुआ जो मुंबई के अंदर आयोजन हुआ था। नेक्स्ट है कि हॉकी इंडिया किस भारतीय पुरुष, किसे भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कैप्टन बनाया गया है? तो साथियों ये क्रैग फुल्टन है जिनको इंडियन क्रिकेट फुटबॉल टीम का जो है वो आ, इनको कोच बनाया गया है। आगे सवाल है कि बॉर्डर गावस्कर 2013 का जो ट्रॉफी उसमें तीसरा टेस्ट मैच किन टीमों के बीच हुआ है? तो साथियों बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का सारा मुकाबला जो हुआ चारों, ये इंडिया और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ही हुआ है, तो इसमें कुछ अलग से नहीं था। कोविड नाइन्टीन के प्रबंधन में सरकार की रणनीति के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने कौन सा पुरस्कार मिला है? स्वास्थ्य मंत्रालय को साथियों कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया है?
तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा, इन्हें पोर्टर पुरस्कार मिला है कोविड नाइन्टीन के प्रबंधन के लिए। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड सिक्योरिटी डे कब ऑब्जर्व किए जाते हैं? तो प्रत्येक वर्ष ये चार मार्च को मनाया जाता है। देन आगे बढ़ेंगे, फिर से सवाल है त्रिपुरा विधानसभा 2023 में किस पार्टी को सबसे अधिक सीटें मिली हैं? अभी चुनाव संपन्न हो गया है तो अभी भूलना नहीं है, हाँ, और पूरा लिस्ट आपको यहाँ पे जानकारी में रखना होगा। तो सबसे ज्यादा जो सीट मिला था स्टूडेंट वो है भारतीय जनता पार्टी, और त्रिपुरा के तीन राज्यों में चुनाव हुए थे और तीनों राज्यों में पार्टी की स्थिति आप देख सकते हैं। त्रिपुरा में टोटल साठ सीटें, बहुमत के लिए इकतीस चाहिए भाजपा को, और तैंतीस सीटें मिला था इनके साथ जो अलायंस थे। नागालैंड में भाजपा और प्लस में सारे लोगों को सैंतीस सीटें, मेघालय में एन एनपीपी को छब्बीस सीटें फिफ्टी नाइन में से। तो पूर्वोत्तर भारत का हिसाब किताब था। आगे क्वेश्चन होगा कि बताओ किस अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में तीन अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाने के लिए सोयूज एम एम एस ट्वेंटी थ्री अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया है? अपने यात्रियों को वहां से वापस लाने के लिए किसने ये लॉन्च किए हैं? बहुत अच्छा, तो इसे लॉन्च करने का काम किया गया स्टूडेंट, इसे लॉन्च करने का काम किया गया है जापान एक्सप्लोरेशन एजेंसी के द्वारा, या रॉसकॉस्मोस होगा, मुझे लग रहा है रॉसकॉस्मोस होना चाहिए, हाँ रॉसकॉस्मोस होगा, जापान नहीं, रॉसकॉस्मोस के द्वारा ये काम हुआ है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, रसिया की जो एजेंसी है। ये तीनों अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाया जा रहा है। यूनाइटेड किंगडम ने किस संगठन के साथ विंडसर फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किए हैं? विंडसर फ्रेमवर्क के साथ साथियों हस्ताक्षर किया है, वो बताना कि किसके साथ किया है। तो ये यूरोपियन यूनियन के साथ किया है यूनाइटेड किंगडम ने, और उनके जो व्यापार होते हैं उसको लेकर के green lane for UK goods and services को लेकर के एक समझौते किए गए हैं पड़ोसी देशों के साथ। और उसके बाद है कि धरोई आर्द्र भूमि, जहां हाल ही में एक पक्षी सर्वेक्षण किया गया है, बर्ड सर्वे हुए है, उसका आयोजन कहां पे हुआ है? एक बर्ड सर्वे का आयोजन कहां पर हुआ है? बेहतर प्रयास है आप सबके, वेरी गुड। इतना अच्छा करोगे तो निश्चित रूप से आप आने वाले समय में गर्दा मचाने वाले हो। धरोई साथियों गुजरात के अंदर ही होना चाहिए ना, Dharoi Gujarat is absolutely right answer, very good. तो इसे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईएमएफ के अनुसार किस देश में 2023 में वैश्विक विकास में 15% के योगदान देने की क्षमता है? तो साथियों ये 15% का योगदान देने की क्षमता सिर्फ एक देश में है, और वह देश और कोई नहीं बल्कि भारत है, हमारा प्यारा सा भारत है ना, जिसके पास खूब पोटेंशियल है कंट्रीब्यूशन का। तो भैया भारत इसमें हो जाएगा हमारा पहले रैंक पे। भारत के किस पड़ोसी देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस के साथ एक समझौता ज्ञापन पे हस्ताक्षर किए हैं? उस पड़ोसी देश का नाम क्या है?
अरे गलत पे मैं आपका पर्सनल तारीफ नहीं ना कर रहा हूँ, कुछ बच्चे तो बिल्कुल सही कर रहे हैं मैं जहां तक देख पा रहा हूँ, तो आप ये तारीफ अपने तरफ मत लेना, बाकियों को लेने दो, है ना। चलिए तो साथियों आईएसए में समझौता करने वाला देश बन गया बांग्लादेश। और आगे प्रश्न है, कौन सा शहर इंटरनेशनल बायो रिसोर्सेज, कौन सा शहर international bio resources conclave and ethno pharmacology congress 2023 का मेजबान है? उसका नाम क्या है ये आपने कमेंट करके बताना है। बहुत अच्छा स्टूडेंट, तो ये उसका मेजबान है Imphal and D is absolutely right answer. आगे प्रश्न होगा कि बताओ नागालैंड की विधानसभा के लिए निर्वाचित होने वाली पहली महिला विधायक कौन बनी है? पहली महिला विधायक, तो जाखलू इज राइट आंसर, हेकानी जाखलू। और आप इन्हें स्क्रीन पे देख सकते हैं, become the first women MLA in Nagaland. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज था हम सबके लिए। उसके बाद है थायरस नरेंद्रानी, कोयल मधुमक्खी की एक नई प्रजाति है और इसकी खोज कहाँ से की गई है? मधुमक्खी की एक नई प्रजाति है स्टूडेंट, इसकी खोज कहाँ से किया गया है? तो इसका खोज हुआ है केरला के अंदर से and D is right answer. Next है कि किस भारतीय फिल्म ने हाल ही में सिक्स्थ वार्षिक हॉलीवुड क्रिटिक्स एसोसिएशन में पांच पुरस्कार जीत लिए हैं? तो कम से कम इस बार तो ऐसा जरूर है कि कोई भी अगर पुरस्कार फिल्मों में पूछा जाएगा और हमारे पास अगर एग्जैक्ट अप्रोच ना हो सही उत्तर करने का, तो आप सीधा सीधा आंसर कर देना ट्रिपल आर। हाँ, तो सब जगह लगभग ये सही हो जाना है। और पूरी टीम को आप देख सकते हैं ट्रिपल आर को, <laughs> राजा मौली साहब एंड नाथू नाथू जो सॉन्ग बनाए हैं वो है, पूरी टीम यहाँ पे इनको दिख रही है। नेक्स्ट है कि भारतीय जीवन बीमा ने हाल ही में औद्योगिक विकास निवेश ट्रस्ट लिमिटेड में अपनी हिस्सेदारी जो है उसको 5.43% से घटाकर कम करके कितना करने वाली है? तो स्टूडेंट इसको इन्होंने कम कर लिया है, घटा करके 3.362% कर लिया है, इसकी आप जानकारी रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है कि आ, स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय ने हाल ही में सर्वदावा seven mass drug administration mass drug administration mass drug administration MDA अभियान शुरू किया है ताकि लिम्फोटिक फाइलेरियासिस तक खत्म किया जा सके। मतलब इसका टारगेट ईयर क्या है? तो स्टूडेंट इसका टारगेट है 2027 तक, हाँ, और एमडीए को खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है। आगे देखेंगे, बालिया नारायण भागवत सुर्खियों में रहे हैं, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? बालिया नारायण भागवत का साथियों संबंध किस क्षेत्र से रहा है? जल्दी से कमेंट करेंगे। हाँ।
तो इनका संबंध है गायन और कला से, and C is right answer. अगला प्रश्न है, अक्षगान के गायक थे ये। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है कि उत्तर से दक्षिण तक समाचारों में रहा यूक्रेन के शहरों को व्यवस्थित करिए। इसको व्यवस्थित आप बाद में करिएगा, उत्तर से दक्षिण में ये पूरे शहर सही हो जाएंगे। वन फिर थ्री और उसके बाद टू। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे शहर है ना, हलंकी, पोल्टवा, लुबनी, जो चर्चा में रहते हैं, तो इन सही सभी खैरसोन, ये सारे जो शहर हैं इनको आप यहाँ से मिला सकते हैं। तो एक बार मैप आप लोग जरूर देख लेना, एग्जाम में ऐसा कुछ सवाल हो सकता है। केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो साथियों Jishnu Barua is right answer, जिनको केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का अध्यक्ष के पद पर अपॉइंट किया गया है। तो ये पूरी पूरी जानकारी यहाँ तक रहेगी। और अब हम लोग आगे बढ़ेंगे नए प्रश्नों के लिए। दो चार बच्चा लोग इधर उधर भाग गया है, है ना, तो कोई नहीं। अभी हम लोगों ने टोटल 40 प्रश्न कंप्लीट किए हैं और 40 क्वेश्चंस कंप्लीट करने के बाद आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं और आगे बढ़ेंगे। बहुत सारे सवाल है भाई, उन्हें भी जल्दी जल्दी से हमें कवर करना है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए बढ़ेंगे। अगला सवाल हमारे सामने है, इस प्रश्न को अच्छे से पढ़ें। आईएनएस मगर का निर्माण किसने किया था? ये प्रश्न कब का है भाई? सॉरी, मई का सवाल आ गया था, बट मैं वो नहीं लेना, मार्च हम लोग देख रहे हैं ना। चलिए, तो मार्च के सवालों को भी हम लोग देखेंगे कंटिन्यू। और ये पहला सवाल आपके सामने है कि क्रॉस बॉर्डर ऑयल पाइपलाइन किन देशों के मध्य लगाया गया है? चलिए इस प्रश्न को देखेंगे जल्दी से कि क्रॉस बॉर्डर जो पाइपलाइन है स्टूडेंट, ये किन देशों के मध्य लगाया गया है? भारत और कौन सा देश इसमें शामिल होगा?
बहुत अच्छा। स्टूडेंट, भारत और बांग्लादेश के मध्य ये लगा है। उसके बाद है कि किस शहर में आ, किस शहर को भिखारी मुक्त शहर घोषित किया गया है? अब वहां पे कोई भी व्यक्ति भीख नहीं मांग पाएगा। एक नई शुरुआत, एक नई पहल हुआ है नागपुर के अंदर। अफगानिस्तान पर भारत मध्य एशिया संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ पे हुई है, किस शहर के अंदर? पहली कार्य समूह की बैठक किस शहर के अंदर आयोजित किया गया है? तो साथियों इसका जो आयोजन हुआ है वह है नई दिल्ली के अंदर, ऑप्शन नंबर डी। और हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए अध्यक्ष के पद पर किसे बनाया गया, सॉरी एमडी और सीईओ किसे बनाया गया है? हिंदुस्तान यूनिलीवर, हाँ एक बहुत बड़ी कंपनी है साथियों, फार्मास्यूटिकल कंपनी जो और बहुत सारे एफएमसीजी प्रोडक्ट बनाती है, तो ब्यूटी प्रोडक्ट एंड ऑल। तो रोहित जावा इनके अध्यक्ष और सीईओ अपॉइंट किए गए हैं, सीईओ और एमडी। ऑर्गेनाइज्ड लिकोसिस, मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? Become the first state in India जो मुलेठी की खेती करेगा। तो स्टूडेंट ऐसा करने वाला हिंदुस्तान का पहला राज्य है हिमाचल प्रदेश। ली चांग, क्या नाम इनका? ली चांग किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में अपॉइंट हुए हैं? तो ली चांग नए प्रधानमंत्री अपॉइंट हुए हैं चाइना के, और राष्ट्रपति शी जिनपिंग लगातार बने हुए अपने पद पे, उनके ही पसंदीदा प्लेयर हैं ये, दोनों साथ मिलकर खेलेंगे। वीमेन प्रीमियर लीग में 10 विकेट से मैच जीतने वाली पहली टीम कौन बन गई थी? बाद में एक टीम और जीत दर्ज की थी, हाँ तो आपको पूछा जा रहा है रिकॉर्ड जो बना था उसमें पहली टीम कौन सी बन गई थी? तो उसमें पहली टीम थी यूपी वॉरियर्स, हाँ। उसके बाद है किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला का शुरुआत किया है? आरोग्य महिला की शुरुआत किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने किया है? तो साथियों इसकी शुरुआत तेलंगाना के अंदर हुआ है, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय प्लान दक्षिण क्षेत्र की बैठक किस शहर में हुआ है? दक्षिणी क्षेत्र की बैठक किस शहर के अंदर आयोजित किया गया है? तो दक्षिण क्षेत्र में दक्षिण के शहरों को ही देखेंगे, कोची केरला में ये बैठक आयोजित हुआ है। आगे देखिए, नाइन्टी फिफ्थ एकेडमी अवार्ड समारोह में किस भारतीय गीत को सर्वश्रेष्ठ मूल गीत ओरिजिनल गीत का ऑस्कर पुरस्कार प्रदान किया गया है? सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है?
बहुत बेहतर, नातू नातू ना। उसके बाद है भारतीय नौसेना के जहाज ने फ्रांसीसी नौसेना के साथ साझेदारी अभ्यास में भाग लिया है और पूछा जा रहा है कि उसका नाम क्या है उस नौसेना जहाज का। विक्रांत, सह्याद्री, अरिहंत या चक्र, उस नौसेना जहाज का नाम क्या है? साथियों उसका नाम है I N S Sahyadri. हाँ, बी इज राइट आंसर। आगे प्रश्न है कि विश्व का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पे बनाया जा रहा है? दुनिया का सबसे बड़ा रेल प्लेटफॉर्म कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो इसका निर्माण साथियों हुबली के अंदर हो रहा है। और हुबली बोले तो हुबली बोले तो हुबली बोले तो ऑब्वियसली कर्नाटका पड़ेगा। और गलती से भी हुबली और हुगली को एक नहीं समझ लेना, Hubli and Hooghly both are different. हाँ, दोनों अलग अलग है। चलिए आगे देखो जल्दी जल्दी से। पुरुषों और महिलाओं की चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन किस शहर के अंदर हुआ है? दिल्ली, मुंबई, असम या कोलकाता? माफी चाहूंगा यहाँ पे असम शहर नहीं है, लेकिन यहाँ पे मेंशन हो गया है, तो आप इसमें से सही उत्तर की पहचान करिए, है ना। कहाँ पे इसका आयोजन हुआ है? बहुत अच्छा, और आप में से मैक्सिमम लोग इसमें सही अटेम्प्ट ले रहे हो। अब आसाम इसका उत्तर नहीं हो जाएगा, मतलब ऐसा लॉजिक नहीं लगा देना है, और अगर हो भी जाए तो इसमें गलती क्या है। तो फ्रेंड इसका आयोजन हुआ है आसाम में ही, और आसाम का एक छोटा सा शहर है, जिला है बक्सा। तो बेसिकली राज्य यहाँ पे होना चाहिए था और बाकी ऑप्शन ही गलत हो जाएंगे इस अनुसार, क्योंकि राजस्थान में भी कहाँ हुआ भाई? बक्सा के अंदर, और बक्सा नेशनल पार्क भी है, तो इसके बारे में सवाल पूछे जाएंगे, बक्सा नेशनल पार्क कहाँ पे है। ये S V C, S V C bank of India का पूरा नाम क्या है? तो साथियों इसका पूरा नाम हो जाएगा एस वी सी बैंक का आ, शांता कालरा विट्ठल बैंक। हाँ, इसका नाम क्या हो जाएगा भाई? तो या सैमराव विठल कॉरपोरेशन बैंक। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा हमारा एसबीसी बैंक का साथियों, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, एसबीसी बैंक जो हमारा है वो शामराव ही होगा इसमें, शामराव विठल कॉरपोरेशन बैंक। हाँ, option number C is right. Actually अभी एक सिलिकॉन वैली बैंक भी आया था चर्चा में। हाँ, दो बैंकों का नाम नहीं भूलना, अमेरिका में सिलिकॉन वैली बैंक और सिग्नेचर बैंक, दोनों बैंक वहां पे बैंक बैंक करप्सी साबित हुए हैं। बैंक मतलब वो बैंक करप्सी होना, बैंक फेल हो गया, असफल हो गया, तो वो अलग नाम है, वो आपसे नहीं पूछा जा रहा है। आगे के निम्नलिखित में से कौन सा दिव्य कला मेला का वर्ग नहीं है?
दिव्य कला मेला में साथियों क्या नहीं बेचा जाता उससे वो संबंध नहीं रखता है। दिव्य कला मेला से वो संबंधित नहीं है। तो वहां पे स्पोर्ट्स एसेसरीज जो है, इक्विपमेंट्स वो नहीं मिलता है, बाकी सब ठीक है। और इसके संदर्भ में तमाम जानकारी भी, वोकल फॉर लोकल एंड इसके बारे में जानकारी रखना कि यह प्रदर्शनी जो है भोपाल मध्य प्रदेश में हुआ है और वहां पे दिव्य कला मेला का आयोजन हुआ है। आगे प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा देश ईरान के साथ 2016 में समाप्त हुए राजनयिक संबंधों को पुनः बहाल कर रहा है? तो साथियों आप सबने सुना होगा इस बारे में कि दो देश जो है एक बार फिर से वापस में एक मंच साझा कर रहे हैं और ईरान और सऊदी अरब ये दोनों वापस में एक मंच पे आगे दोनों डिप्लोमेटिक रिलेशन को आगे बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे जानकारी क्या रखना है वो थोड़ा देखना। इसमें जो चाइना है उसमें वो मीडिएटर का भूमिका में है, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। सऊदी अरब और ईरान के मंत्री एंड बीच में चाइना वाला जो है इन दोनों को मर्ज करवा रहा है, मिलवा रहा है। यानी कि इन लोगों के मुखिया का काम कौन कर रहा है भाई? तो मुखिया का काम कर रहा है संबंधित बीच वाला व्यक्ति। आपको पता है कि मुखिया जी का बड़ा रोल होता है, हालांकि अभी शिक्षक बहाली में उनका रोल खत्म हो गया, तो पहले बड़ा धाक रहता था। किस राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? साथियों वह राज्य कौन सा है जहां के राज्य को यह सम्मान मिला है? तो वह राज्य और कोई नहीं बल्कि वह है ओडिशा। और ओडिशा में जब चक्रवात आया था तो उस दौरान उसने काफी बेहतर काम किए थे, इसलिए उसे सम्मानित किया गया है। और साथ ही साथ मिजोरम को भी सम्मानित किया गया, ओडिशा और मिजोरम। तो आपसे एक ही सवाल वहां पूछा गया था। आगे देखिए फिर से प्रश्न होगा कि सोफिया मिशन किस अंतरिक्ष संगठन का एक का है ये मिशन जिसके डाटा उपयोग कर पहली बार पृथ्वी के मेसोस्फीयर और निचले थर्मोस्फीयर में ऑक्सीजन 18 का पता लगाया जाएगा। तो आमतौर पे इस प्रकार का जो मिशन होता है उसका संबंध जो है स्टूडेंट वो एक ही संस्था से होता है, वह संस्था है नासा। एंड इस पे वो काफी काम भी करता है, सोफिया मिशन उसी का है। तो नासा ने इसे लॉन्च किया है स्ट्रेटोस्फेयर के लिए। आगे प्रश्न है कि खबरों में रहा लाल ज्वार का संबंध किस तट से है? लाल ज्वार जो है स्टूडेंट इसका संबंध किस तट से है वो आपने कमेंट करके बताना है। जल्दी जल्दी से कमेंट करिएगा। और इसमें हम लोग सही उत्तर क्या देख रहे हैं कि Florida is right answer, Florida से इसका संबंध है। और बेसिकली ये जो लाल ज्वार होता है ना, ये लाल ज्वार एक प्रकार से एक प्रकार का जलन, चकते, आंख लाल वाल हो जाएगा, एक प्रकार से समझ लो कि आ, क्या बोलते हैं उसको, एक रिएक्शन है बॉडी के साथ आपका, एक वायरल नहीं, वायरल डिजीज नहीं, इसको क्या बोलते हैं, इन्फेक्शन टाइप से होना वो होता है।
नई दिल्ली में नारी और राष्ट्र निर्माण अठारह गणतंत्र तक प्रदर्शनी का उद्घाटन किसने किया है? प्रदर्शनी का उद्घाटन किसने किया है? नारी और राष्ट्र निर्माण, क्या नाम है इसका स्टूडेंट? नारी और राष्ट्र निर्माण, इसका इनॉग्रेशन किया है अर्जुन मेघवाल ने। <clears throat> तो A is right answer, in screen पे आप देख सकते हो। अभी हम लोगों ने इसमें टोटल कितने क्वेश्चंस किए भाई, तो लगभग साठ प्रश्न हम लोगों ने देख लिया है और अभी आगे डेढ़ दो सौ सवाल और देखने वाले हैं। तो बिल्कुल जमे रहिए रोटी चावल के साथ। और नींद उन तो नहीं आ रहा है ना? मतलब आमतौर पे मैंने ये सुना है कि जिसके ख्वाब बड़े होते हैं उसे नींद नहीं आती है, उसे भूख नहीं लगता है, और वो क्या दिन क्या रात वो अपनी लक्ष्य के प्रति लगातार लगा हुआ रहता है। तो current affairs का ये रिवीजन सीरीज है, आपने पहले जो भी पढ़ा है उसको रिवाइज कर लो, नहीं पढ़ा है तो देख लो वापस से सवालों को। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, और भी प्रश्न है अभी। जस्ट अ सेकेंड, हाँ मैं जरा जल्द लेके आ रहा हूँ। <laughs> एक बच्चा कमेंट करके कह रहा है कि आ, मुझे बहुत भूख लगता है गाइस, मैं क्या करूँ, रेशू लिख रही हैं। चलिए फिलहाल तो भूख का एक ही समाधान है, रोटी गूंदिए और इतना मोटा एक रोटी बनाइए, हाँ <laughs> इतना मोटा जिससे लगभग पचास रोटियां बन सकती हैं, और उसी को खाइए, फिर आपको भूख नहीं लगेगा। बस पानी पीते रहना होगा टाइम टू टाइम। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल आपके सामने होगा। क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, प्रश्नों को अच्छे से देखते चलना है। ओके, तो आ, सवालों की अभी कोई कमी नहीं है, बौछार करेंगे प्रश्नों का हम लोग और जल्दी जल्दी से इन प्रश्नों को देखते चलना। चलिए जल्दी से देखें इस प्रश्न को कि भारत अमेरिका अमेरिका राजदूत के रूप में किसको नामांकन किया गया है? Enrico Garcetti is right answer. हाँ, Enrico Garcetti is correct answer. उस आ, अगला प्रश्न होगा कि महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पे किया गया है? महिला विश्व चैंपियनशिप का आयोजन किधर किया गया है? जल्दी से कमेंट करिए। तो स्टूडेंट इसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ है, 2023 का आयोजन। और सी ड्रैगन 2023 किन देशों के बीच का युद्धाभ्यास का नाम है? सी ड्रैगन 2022 किन देशों के बीच का आयोजन है? जल्दी से देखेंगे। हाँ, तो इस ये भारत और अमेरिका के बीच का आयोजन है और दोनों के देशों के नौसेना इसमें शामिल हो रहा है। गुआ राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष टीकाकरण दिवस साथियों, प्रतिवर्ष टीकाकरण दिवस सोलह मार्च को मनाया जाता है। G twenty S F W G की बैठक किस शहर के अंदर हुआ है? इसका बैठक किस शहर में हुआ है? तो साथियों इसका बैठक किस राज्य के किस शहर में? तो राजस्थान में हुआ है। और राजस्थान में भी कहाँ पे भाई? तो उदयपुर के अंदर, इसको बोलते हैं ब्लू सिटी। हाँ, अगला प्रश्न है कि मेक मोहन रेखा क्या है? साथियों मेक मोहन रेखा अभी फिर से चर्चा में आया था। ये भारत और चीन के बीच का एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। हाल ही में पाकि अमेरिका ने भारत का जो हमारा पॉलिटिकल बाउंड्री इसको ड्रॉ कर दिया था और भारत की सही सही बाउंड्री दिखा दी थी, तो चाइना तिलमिला गया था। तो उसके बाद ये चर्चा में आया था सवाल। रेशम उत्पादकों को बीमा योजना प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य। रेशम उत्पादन से जुड़े लोगों को बीमा प्रदान किया जाएगा और ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य है उत्तराखंड। तो इसकी भी जानकारी रखेंगे। देन आगे बढ़ेंगे, फिर से सवाल है सीओ टू आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला दुनिया का पहला देश बताओ। अब इतने बड़े बड़े इनिशिएटिव देशों के द्वारा लिया जा रहा है, और क्या चाहिए साथियों? सीओ टू को वो खरीदेगा और समुद्र के अंदर उसको दफना देगा, ऐसा करने वाला देश है डेनमार्क। डेनमार्क दुनिया का सबसे शांतिप्रिय देशों में से एक। एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन कहाँ प्रारंभ हुआ है? एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन भी इंडिया के अंदर श्रीनगर में हुआ है। And option number C is right answer. Next है स्विस फर्म आईक्यू एयर द्वारा जारी world air quality report 2022। Air quality report 2022 में आ, दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में भारत का कौन सा स्थान है? भारत का स्थान प्रदूषित शहरों के मामले में कहां पर है? तो भाई इंडिया का स्थान एट्थ रैंक पे है भारत, और आप इसे यहां से देख सकते हो।
चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट एजुकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन होना है? तो एक साथ सभी को वित्त बाजार का नॉलेज देने के लिए, हाँ, दिल्ली के प्रगति मैदान में साथियों इसका आयोजन हुआ है और A B is right answer. Next होगा अगला प्रश्न है कि सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन साई ट्वेंटी की पहली बैठक कहां प्रारंभ हुई है? साई ट्वेंटी की पहली बैठक कहां प्रारंभ हुई है? तो साथियों यह बैठक गुवाहाटी आसाम के अंदर हुआ है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि कौन सा मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 कार्यक्रम की मेजबानी करने जा रहा है? मंत्रालय कौन सा है? तो इसमें तो कोई संदेह ही नहीं रखना, खाद्य और फूड प्रसंस्करण मंत्रालय होगा। ठीक है, हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस शहर ने 15 मार्च को जी ट्वेंटी देशों की दूसरी शिक्षा कार्य समूह के बैठक की मेजबानी करेगी? शिक्षा कार्य समूह की बैठक कहाँ पे होनी है? तो साथियों इसका आयोजन हुआ था चेन्नई के अंदर। हाँ, अगर मैं आ, इस प्रश्न पे देखूं, आप सब कमेंट करके जल्दी से बताएंगे, चेन्नई या अमृतसर? तो इसका आयोजन अमृतसर में हुआ था, चेन्नई चेन्नई नहीं होगा, अमृतसर। हाँ, और इसी समय अमृतपाल वाला घटना घटा था जब जी ट्वेंटी की बैठक यहाँ होनी थी। आगे प्रश्न है कि जी ट्वेंटी सॉरी भारत की अध्यक्षता में नई दिल्ली में हाइब्रिड मोड में आयोजित शंघाई सहयोग संगठन युवा परिषद की सोलहवीं बैठक का उद्घाटन किसने किए हैं? तो युवाओं का बैठक था, है ना, कौन सा बैठक है इसमें? ये युवाओं का बैठक है, तो इसका इनोग्रेशन भी कौन करेंगे? तो जो इसका युवा मंत्री होंगे भारत में, तो युवा मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर, उन्होंने इनोग्रेशन किया था। निम्नलिखित में से किस शहर में तीसरा दिव्य कला मेला का आयोजन हुआ है? साथियों दिव्य कला मेला मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित हुआ है and option number D is right. आगे बढ़ेंगे प्रश्नों की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने होगा आ, ओके, कि निम्नलिखित में से किसने छात्रों के लिए learning science by standards, learning science by by standards श्रृंखला की शुरुआत करी है? तो साथियों इसकी शुरुआत B I S bureau of Indian standards के द्वारा किया गया है। देन आगे बढ़ेंगे, पर्यटन मंत्रियों की बैठक की मेजबानी शंघाई सहयोग संगठन के अंतर्गत कौन सा शहर करेगा पर्यटन मंत्रियों की मेजबानी? तो साथियों ये वाराणसी के अंदर होना है, जिसको भारत का कल्चरल कैपिटल कहते हैं, भारत की सांस्कृतिक राजधानी कहते हैं। उसके बाद प्रश्न है कि Stockholm International Peace Research Institute ने दुनिया के कौन से देश को दुनिया का अग्रणी हथियार आयातक देश बोला है? सबसे ज्यादा दुनिया में आयात करने वाला देश, हथियार सबसे ज्यादा कौन खरीदता है?
तो साथियों इसमें पहला नंबर पे जो देश है वह है हमारा भारत, और India got first rank on this index. Bharat 11% international arms खरीद रहा है, जबकि सेकंड में है सऊदी अरेबिया 9.6, कतर 6.4, ऑस्ट्रेलिया, चाइना, सभी देशों का आप यहाँ पे देख सकते हो। आगे बढ़िएगा, अगला प्रश्न होगा कि सेंट्रल बैंकिंग ने 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर की उपाधि किसे दिया है? तो साथियों शक्तिकांत दास को दिया गया है, और रघुराम राजन के बाद Shaktikanta Das became the second governor of RBI जिसे गवर्नर ऑफ द ईयर चुना गया है। तो ये रिकॉर्ड इंडिया के नाम रह गया और बहुत ही अच्छी बात हो गई जी भारत के लिए। चलो तो आ, अभी आगे बढ़ेंगे, सवालों का मैंने जैसे शुरू में बताया था कोई कमी नहीं है, और भी कई सारे प्रश्न देखने वाले हम लोगों से। चलिए बहुत अच्छा, हाँ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, और अगला सवाल क्या होगा जल्दी से देखा जाए। अगला प्रश्न होगा, अगला प्रश्न है, चलिए इस सवाल को देखेंगे, अच्छे से बनाने की कोशिश करिएगा। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस किस देश में कविलदम रामास्वामी पार्वती की निवासी समन्वयक नियुक्त किया है? कविलदम रामास्वामी पार्वती को कहाँ का समन्वयक नियुक्त किया है? वही मीडिएटर के रूप में काम करेंगे। तो साथियों इन्हें तजाकिस्तान के लिए अपॉइंट किया गया था। Option number B is right answer. अगला प्रश्न होगा कि पांथियाल रामबान बनिहाल किस के बीच चार लेन वाली टी फाइव सुरंग किस राज्य में बन रहा है? तो इसमें ज़्यादा लॉजिक लगाने की भी आपको आवश्यकता नहीं होगी। बनिहाल जैसे ही आपने पढ़ा होगा तो आपके कान में गूंजा होगा जम्मू एंड कश्मीर। उसके बाद सवाल है कि राज्य में फूल देई महोत्सव, साथियों फूल देई महोत्सव एक फसल उत्सव है, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है उत्तराखंड के अंदर, और देवभूमि उत्तराखंड, सी इज एब्सोल्युटली राइट. किस शहर में, किस शहर में धूम्रपान कानूनों के लिए स्वस्थ शहर के पुरस्कार दिए गए हैं? वहां पे धूम्रपान के कानून बहुत ही स्ट्रिक्ट है और उसके लिए इसमें उन्हें स्वस्थ शहर का पुरस्कार मिला है। वह शहर कौन सा है?
तो वह शहर है Bengaluru and option number A is right, D is right. अगला प्रश्न है एफ एस आई बी ने किस बैंक के लिए अश्विनी कुमार को एमडी बनाया है? मैनेजिंग डायरेक्टर किस बैंक का इन्हें अपॉइंट किया है? तो साथियों इन्हें यूको बैंक का एमडी नियुक्त किया गया है अश्विनी कुमार को, और financial services and institution bureau ने ये नियुक्ति करा है। अगला सवाल होगा कि वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस ग्लोबल रिसाइकलिंग डे का आयोजन कब किया जाता है? तो ग्लोबल रिसाइकलिंग डे प्रतिवर्ष साथियों 18 मार्च को होता है and option number C is right. Bharat की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत बी ट्वेंटी की बैठक कहाँ पे हो रहा है? बी ट्वेंटी बोले तो साथियों बिजनेस ट्वेंटी, हाँ, और इसका बैठक कहाँ पे होगा ये आपसे सवाल पूछे जा रहे हैं। तो इसमें आयोजन होगा सिक्किम के अंदर and C is right answer, Gangtok में। अगला प्रश्न है कि किस देश के वाणिज्यिक बैंक, किस देश का वाणिज्यिक बैंक भारत में यूपीआई प्रेषण सेवा को शुरू करने वाला पहला बैंक बन गया है? मतलब उस देश का बैंक भारत में स्टूडेंट यूपीआई की सर्विसेज जो है वो प्रारंभ कर रहा है। और आपको पता है कि यूपीआई ने क्रांति कर दिया है, पूरी दुनिया में सबसे सफल यूपीआई और सबसे ज़्यादा प्रयोग भारत में होता है। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जिसमें आप एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में नैनो सेकेंड में अपने पैसे को भेज सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं। तो इसकी जानकारी रखेंगे। अगला सवाल होगा कि सौर ऊर्जा क्षमता कितने वर्षों में छब्बीस हजार छह सौ इक्यावन से तिगुनी होकर के चौंसठ हजार तीन सौ अस्सी मेगावाट हो जाएगा इसका उत्पादन क्षमता, कितने वर्षों के अंदर? तो इसे आप कमेंट करके बताएंगे। एंड ये अनुमान है नेक्स्ट फाइव इयर्स के लिए। उसके बाद प्रश्न होगा कि केंद्र सरकार ने वो स्मार्ट योजना की समय अवधि किस वर्ष तक बढ़ा दी है? वो स्मार्ट योजना साथियों इसकी समय अवधि को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो इसके समय अवधि को स्टूडेंट 2026 तक के लिए बढ़ा दिया गया था। वो स्मार्ट बोले तो ओशियन सर्विसेज, हाँ, उसकी कार्यक्रम को बढ़ा दिया 2026 तक के लिए, 21 से 26। आगे प्रश्न है कि किसे, आ, किस महीने Anup Bagchi ICICI bank prudential life insurance के प्रमुख बन जाएंगे? तो इनकी नियुक्ति की गई थी भैया कि आप ये उन्नीस जून को अब पाँच वर्ष के लिए इसमें अपॉइंट हो जाएंगे, 19 जून से। तो अभी तो जून आया नहीं है, मई चल रहा है। अगला प्रश्न है कि विश्व नींद दिवस कब मनाया जाता है? बहुत अच्छा दिवस है ये, विश्व नींद दिवस, वर्ल्ड स्लीप डे। हाँ, जैसे भोजन जरूरी है, जैसे खाना जरूरी है, वैसे नींद भी जरूरी है। अगर एक व्यक्ति सही से नींद ना ले तो फिर वो मानसिक रूप से अस्वस्थ हो जाएगा। और स्टूडेंट इसके लिए जो दिवस मनाए जाते हैं प्रतिवर्ष।
वह है तीसरे शुक्रवार को। हाँ, मार्च का तीसरा शुक्रवार, और थर्ड जो शुक्रवार होता है, थर्सडे जो होता है, उसी को मनाते हैं। तो इस वर्ष पड़ा था सत्रह मार्च को, और इसमें नींद के उद्देश्यों और इसके स्वास्थ्य पे प्रभावों को बताया गया था। आगे प्रश्न है कि भारतीय मूल के व्यक्ति जिसे अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बनाया गया है, बनाया गया वो कौन है? तो स्टूडेंट वह है रवि चौधरी, और option number D is right answer. आप रवि चौधरी को स्क्रीन में देख पा रहे होंगे। अगला सवाल होगा कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार ऑस्कर अवार्ड 2023 में किसे मिला है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के तौर पे किसे चुना गया है? तो Brendan Fraser is right answer, और ब्रेंडन फ्रेजर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। इन्होंने एवरी मिशेल ओह को एवरीथिंग में मिला है महिलाओं की श्रेणी में। विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? यह भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। विश्व किडनी दिवस, हाँ तो साथियों ये प्रतिवर्ष मार्च महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है, और इस वर्ष जो था ये 9 मार्च को था। सऊदी ईरान संबंध सामान्यीकरण शांति समझौते की मध्यस्थता किसने किया है? तो सऊदी और ईरान के बीच में स्टूडेंट समझौता हुआ, उसमें मध्यस्थता किया था चीन ने। And B is right answer. अगला सवाल होगा कि संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन, ये प्रश्न आपने कल भी पढ़ा था, अमेरिका में न्यूयॉर्क में इसका आयोजन हुआ था। अगला प्रश्न है कि बागवानी फसलों के लिए नए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए mission for integrated development of horticulture द्वारा किए गए अनुमोदन के संबंध में कौन सा बिंदु सही है? कौन सा बिंदु इसमें सही लिखा गया है उसके बारे में? तो स्टूडेंट इसमें सही लिखा गया है दो बिंदु, हाँ, one and three both are correct, यानी कि सी नंबर और पहला नंबर दोनों सही लिखा गया है। आगे प्रश्न होगा, तो विश्व रोटरैक्ट 2023 कब मनाया गया? तो विश्व रोटरैक्ट 2023 स्टूडेंट हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी मनाया गया है और तेरह मार्च को, सॉरी हाँ तेरह मार्च को, थर्टीन ऑफ मार्च। उसके बाद है कि किस हाल ही में किस संगठन ने एक बहुत बड़े क्रूड कैरियर की खरीद को सुरक्षित करने के लिए यूरो नौ के एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, उसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है स्टूडेंट संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, जिसने यूरो नौ के साथ समझौते किए हैं। तो इसमें भी हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चंस देख लिए हैं, नेक्स्ट सेट पे आएंगे, आगे और भी प्रश्न है तो उसे भी देखेंगे। चलिए और भी सवाल है भाई, उसे भी जरा जल्दी देखेंगे हम लोग।
बड़े लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आपका त्याग भी बड़ा होना चाहिए, है ना। अभी हंड्रेड क्वेश्चन हुआ है, अभी और भी सवाल हम लोग देखेंगे। सभी बच्चे इस बात पे ध्यान देना, बड़े लक्ष्य की प्राप्ति के लिए बड़ा त्याग भी होना चाहिए। अच्छी जिंदगी, अच्छी नौकरी, अच्छा परिवार, अच्छी सैलरी, अच्छी कार, बढ़िया मकान, अच्छे कपड़े, आ, मान सम्मान, इज्जत सबको प्यारा है, है ना। लेकिन आ, इस बात का आप खूब ख्याल रखिएगा कि ये सब कुछ उसी को मिलेगा स्टूडेंट जो इसके लिए त्याग करेगा, क्योंकि हर कोई चाहता है इस धरती पे ऐसा एक सिंगल इंसान आपको नहीं मिलेगा जो नहीं चाहता कि उसके पास सारी चीज़ें बेहतर हो, लेकिन सबको नहीं मिल पाता है, है ना। चलिए तो हम लोग अभी और भी सवाल देखेंगे। अभी कोई बच्चा लिख रहा है कि आज हंड्रेड क्वेश्चन ही रहने दीजिए, बिल्कुल भी नहीं। आपको पता है ना कि एक दिन में एक ही सेशन ले रहा हूँ, जैसे कल अप्रैल कंप्लीट था ऑलमोस्ट 200 प्लस क्वेश्चंस, तो आज भी उसी तरह से 200 प्लस क्वेश्चन कर देंगे। हाँ गर्मी बहुत है, एक बार ऑफिस ज्वाइन कर लो ना, फिर आराम से सरकारी पैसे में एसी का हवा खाना, 16 डिग्री सेल्सियस में ब्लेजर पहन के बैठे रहना है ना, कोट वोट पहन के, तो वहाँ पे ठंडी लगेगा। तो अभी प्रयास करो, अपना फोकस वहाँ पे लगाओ जहाँ से रिजल्ट आते हो, गर्मी वर्मी लगते रहेगा। स्टूडेंट पद्म पुरस्कार में क्या शामिल नहीं है? तो साथियों पद्म पुरस्कार तीन श्रेणी में मिलता है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। पद्म सेवा जैसा कोई पुरस्कार नहीं होता है। और इन हस्तियों को देखेंगे जिन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है, छह लोग हैं इसमें से, इनके बारे में एग्जाम में जरूर पूछा गया है, ऑलरेडी पूछा जाएगा आगे भी। ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच एक दिवसीय क्रिकेट श्रृंखला किसने जीता है? तो इसमें टूर्नामेंट तो बराबर हो गया था ना, तो और टूर्नामेंट जो था उसमें वो बराबर हो गया था, तो इसकी जानकारी रखेंगे। दोनों में से दोनों टीम इसमें से स्टूडेंट बराबर बराबर जीत गए थे, तो ये होगा। आयकर विभाग के द्वारा करदाताओं के लिए लॉन्च किए गए मोबाइल ऐप का नाम क्या है? मोबाइल एप्लीकेशन का नाम क्या है?
तो आयकर विभाग के द्वारा उसमें जो लॉन्च किया गया है मोबाइल ऐप, उसका नाम है आ, क्या नाम है उसका, टीडीएस, डिडक्टेड सोर्सेज। हाँ हाँ, एआईएस है ना, सॉरी एआईएस है एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट, इसमें आपको पूरा वर्ष का जानकारी मिलेगा। ISSF rifle and pistol विश्व कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल किसने अपने नाम कर लिए हैं? कोई बच्चा लिख रहा है कि मैं अच्छे अच्छे कमेंट्स नहीं देखता हूँ, एक्चुअली मैं कमेंट्स पढ़ना लग, अगर लगूंगा ना तब तो फिर हो गया पढ़ाना मेरा। हम यहाँ पे पढ़ाने के लिए आए हैं, बाकी जब जब ज़रूरत पड़ता है तो मैं आपके कमेंट्स तो पढ़ ही रहा हूँ, बाकी उससे ज़्यादा मुझे पढ़ने का कोई इंटरेस्ट नहीं है फिलहाल, है ना, बाकी आगे का नहीं पता मुझे। तो साथियों इसमें सरबजोत सिंह ने गोल्ड मेडल जीते हैं और C is right answer. Next है Indo Pacific economic prosperity framework dialogue round 13 से 19 मार्च कहां पर आयोजित किया गया है? इसका आयोजन कहां पे हुआ है? तो सभी बच्चे जानकारी रखोगे कि यह आयोजन हुआ है इंडोनेशिया के अंदर। और इसे देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? साथियों ये तो भूलने लायक ही नहीं है, तेईस मार्च भारत में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद बढ़ेंगे, नेक्स्ट है कि क्रोल के रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में भारत का सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी कौन बन गए हैं? भारत के सबसे महंगे सेलिब्रिटी कौन बन गए हैं? मार्केट कैप किसकी सबसे हाईएस्ट रही है? तो साथियों सबसे महंगे हो गए हैं रणवीर सिंह, चितकबरे टाइप से लग रहे हैं स्क्रीन पे, आप देख सकते हो इनको। <laughs> और आगे बढ़ो कि किस राज्य ने हाल ही में दयालु योजना शुरू करा है? दयालु योजना, तो साथियों इस तरह की योजना आपको एक ही राज्य में मिलेगा और वह राज्य और कोई नहीं बल्कि वह राज्य है हरियाणा। हम लोग जब पढ़ते थे ना, जब आपके जैसे एग्जाम्स प्रॉपर तैयारी करते थे उस समय, तो हम लोग तुक्का लगाते थे तो हरियाणा ही लगाते थे। देखिएगा नब्बे प्रतिशत समय में नई योजना में ही आगे रहेगा, शुरू से रहा इसका मतलब आज से पंद्रह साल दस साल पहले भी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है कि मीनाक्षी लेखी ने साथियों किस देश में भारत महोत्सव वर्चुअली उद्घाटन किया है उसका, वहां पे जा करके नहीं किया बल्कि इन्होंने वर्चुअली कर दिया है। तो इसकी जानकारी रखेंगे कि कुवैत में यह इनॉग्रेशन उन्होंने किया है। अगला प्रश्न है, भारतीय उद्योगपतियों के विशिष्ट सेवा के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया के लिए किसे चुना गया है? तो ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया के लिए साथियों रतन टाटा को चुना गया है, पुरस्कार इन्हें मिल भी गया।
उसके बाद सवाल है कि हॉकी इंडिया पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर के लिए किसे अपॉइंट किया गया, किसको चुना गया है? तो साथियों इसके लिए चुना गया हार्दिक सिंह को, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिख रहे हैं आपको। प्रोजेक्ट लायन के तहत किस राज्य सरकार ने बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य को एशियाई शेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया है? बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य, वहां पे एशियन शेर जो है टाइगर, उनको वहां पे रखा जाएगा, कि दूसरे घर के रूप में इसे चुना है। उस राज्य का नाम क्या है? तो साथियों वह है Gujarat, and option number A is right. आगे देखोगे, विश्व मौसम विज्ञान दिवस वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे कब ऑब्जर्व किए जाते हैं? तो यह प्रतिवर्ष 23 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। आगे बढ़ोगे, किस राज्य में पहली ट्रांसजेंडर वकील के रूप में साथियों पद्मा लक्ष्मी बार काउंसिल में नामांकित हुई हैं? आ, एक बच्चा लिख रहा है कि कमेंट बहुत फालतू कर रहा है। सब कमेंट में आंसर ही तो कर रहा है, मैं तो आंसर ही देख रहा हूँ, लगभग लगभग उत्तर देखता हूँ कि सही कर रहे हो सब लोग। अगला सवाल है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ फील्ड कार्यालय और नवाचार केंद्र कहाँ उद्घाटन किया है? तो साथियों ये सारा उद्घाटन हुआ है नई दिल्ली में, and B is right answer. आगे देखोगे, आ, किस राज्य सरकार ने हाल ही में थंथई पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य को वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य के 18वें वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है, नियुक्त किया है? तो थंथई पेरियार जो है, जैसे आपने पेरियार शब्द पढ़ा होगा तो दक्षिण भारत की ओर आप चले गए होंगे, जाना भी आपका उचित है और सही उत्तर आप ढूंढ रहे होंगे, ढूंढना भी उचित है और सही उत्तर आपको मिल गया होगा, उत्तर मिलना भी उचित है। तो ये स्टूडेंट तमिलनाडु में है। और इन्वेस्ट इंडिया के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे बनाया गया है? साथियों ये मनमीत नंदा को बनाया गया है, option number D is right. और मनमीत नंदा जो है इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ के पद पर अपॉइंट हुई हैं। चलिए ये तमाम सवाल हम लोग अभी देख रहे हैं। अगला प्रश्न होगा सीएट के एमडी और सीईओ। सीएट स्टूडेंट टायर बनाने वाली इंडिया की one of the leading company है, इसके एमडी और सीए सीईओ बनाया गया है अर्नब बैनर्जी को, सीएट टायर। हाँ, अगला सवाल है, वित्त मंत्रालय रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक विपरीत परिस्थितियों के बावजूद वित्त वर्ष 2023 में भारत की अर्थव्यवस्था किस दर, दर से वृद्धि करेगी? तो दुनिया की अर्थव्यवस्था जहां मंदी की ओर जाएगी, भारत की अर्थव्यवस्था 7% के दर से बढ़ेगा। स्टूडेंट ग्लोबल इकोनॉमी 3% से बढ़ने का अनुमान है, पूरा दुनिया 3% से बढ़ेगा, हम लोग 7% से बढ़ेंगे। तो हम भारतीय हैं भाई, हम लोग तो ज़्यादा बढ़ेंगे ही। अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ने किससे राष्ट्रीय मानविकी पदक से सम्मानित किया है?
तो स्टूडेंट मानविकी पदक से सम्मानित किया है और मिंडी कलिंग को, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिख रहे हैं, आप यहाँ पे इन्हें देख सकते हैं, कहानीकार हैं और इंडियन ओरिजिन है। हाँ, ये तो उनको यहाँ पे सम्मानित किया गया है मिंडी कलिंग को, इंडियन ओरिजिन है, इसलिए सवाल हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो रहा है, इंपॉर्टेंट हो रहा है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो आगे भी सवाल है, क्वेश्चंस की कोई कमी नहीं है और जल्दी जल्दी से सवालों को देखेंगे, है ना। वेरी गुड। तो प्रश्न को तो देखना ही है और नींद ऊंद आएगा तो इसे बीच बीच में पढ़ते रहना। हाँ, प्रकाश तब रोशन होता है जब वह आग की तरह जलता है। इसी तरह जितना अधिक आप अपने आप को रगड़ते हैं उतनी अधिक आप चमकते हैं। बिल्कुल, हाँ, तो आप बिल्कुल इस बात को मान के चलो, जैसे अभी मैं आप कितना ग्यारह बज के दस मिनट हो गया है, तो अभी कुछ बच्चे सोने की तैयारी कर रहे होंगे और अभी ठीक इसी समय कोई बच्चा अपने बोतल में पानी भर रहा होगा और वो इस बात की तैयारी में होगा कि भाई हमें कैसे करके अपने चार चैप्टर जो हमने तय किए हैं उसको कंप्लीट कर लें। तो स्टूडेंट्स तो उतना ही है, लेकिन सभी लोगों का अगर आप देखिएगा कि उनका जो लक्ष्य है वो अलग-अलग है, सबकी जो तैयारियां हैं वो अलग-अलग हैं। तो आप हमेशा इस बात का ख्याल रखिए कि अगर आपको कुछ जीवन में अतिरिक्त चाहिए तो उसके लिए आपको अतिरिक्त काम भी करने पड़ेंगे, ऐसे आपका काम नहीं बनेगा। हाँ, चलिए तो आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चंस की भरमार है। पहला सवाल आपके सामने है, वर्ल्ड टीबी डे कब ऑब्जर्व किए जाते हैं? विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? चलिए प्रश्न बहुत अच्छा और right answer is obviously twenty twenty fourth of March is absolutely correct. Twenty fourth of March is absolutely correct. हाँ, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट होगा कि असम के तामुलपुर में आयोजित एशियाई खो खो चैंपियनशिप में किस देश के महिला और पुरुष टीम ने जीत दर्ज करी है? तो भाई टीम तो एक ही रहेगा इसमें, जितने जिसने जीत दर्ज किया है वह है इंडिया की टीम, भारत की टीम। हाँ, option number B is right. आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि अगला प्रश्न है, राहुल गांधी द्वारा की गई कौन सी विवादास्पद टिप्पणी के लिए उन्हें मानहानि का मुकदमा जो है वो हुआ और उनकी सदस्यता भी चली गई। तो साथियों मोदी सरनेम को लेकर के और एक स्टेटमेंट दे दिए थे कर्नाटक चुनाव में, यही वाला जो चुनाव हो रहा है उसी प्रकार में, और उनको सजा हो गई, उनको मिल गया, उनकी सदस्यता चली गई। हाँ, दो वर्ष से अधिक का सजा हो गया। और एशिया का सबसे बड़ा चार मीटर का टेलीस्कोप का उद्घाटन कहाँ हुआ है? चार मीटर का सबसे बड़ा टेलीस्कोप का इनॉग्रेशन कहाँ हुआ है? तो इसका इनॉग्रेशन उत्तराखंड में हुआ है। और नेक्स्ट होगा कि आईएसएसएफ विश्व कप शूटिंग चैंपियनशिप के दूसरे दिन भारत ने कितने पदक जीते थे? तो साथियों इसमें जो भारत के द्वारा पदक जीता गया था वो था एक रजत और एक कांस्य पदक। हाँ, आगे सवाल है कि किन देशों के बीच वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास कोंकण 23 का आयोजन हुआ है? द्विपक्षीय अभ्यास कोंकण, इसका आयोजन भारत और ब्रिटेन यूके के मध्य हुआ है। QS university ranking, QS university ranking में इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में कौन सा संस्थान भारत में पहले स्थान पर है? कौन सा संस्थान got first rank on this index, ये आपने कमेंट करना है। तो इसमें पहले स्थान पे जो संस्था है उसका नाम है आईआईटी बॉम्बे, और आईआईटी बॉम्बे पहले स्थान पे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए बढ़ेंगे। अगला सवाल होगा, अगला प्रश्न है किस स्टील कंपनी को भारत का पहला आग प्रतिरोधी स्टील बनाने के लिए बीआईएस का लाइसेंस प्राप्त हो गया है? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का लाइसेंस। तो साथियों ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का लाइसेंस मिला है जिंदल स्टील को, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। वकीलों की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता संरक्षण कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य, साथियों पहला राज्य हो गया है राजस्थान, हाँ, जिसने वकीलों की रक्षा के लिए कानून बनाया है। आगे बढ़ेंगे और पत्रकारों के लिए पूछा जाएगा तो पत्रकारों के लिए इसमें छत्तीसगढ़ हो जाएगा। हाँ, तो दोनों कांग्रेस शासित राज्य हैं। किस राज्य सरकार ने के द्वारा मानव हाथी संघर्ष को रोकने के लिए गज मित्र पहल की शुभारंभ की गई है? गज मित्र, हाथियों के प्रहार को रोकने के लिए। साथियों पश्चिम बंगाल में ये गज मित्र बनाया गया है और इससे प्रभाव यही है कि जो हाथियों के द्वारा जो क्षेत्र में उत्पाद मचाए जाते हैं उसका देखरेख किया जाएगा, उसको लेकर के।
चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, साजिबू नोंगमा पनबा किस राज्य में मनाया जाने वाला चंद्र नववर्ष है? इसका आयोजन कहाँ पे होता है, किस राज्य के अंदर? बहुत अच्छा, तो स्टूडेंट यह मणिपुर का एक उत्सव है और बी इज राइट आंसर। उसके बाद प्रश्न है कि आरबीआई का डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है? तो ये अपना प्रशिक्षण संस्थान और डेटा सेंटर भुवनेश्वर ओडिशा में लगा रहा है। Indian Navy launched the second in in a series of eight indigenous ship build by the Garden Ship Builders Kolkata. भारतीय सेना ने स्टूडेंट कौन सा श्रृंखला को लॉन्च किया है? तो अभी एंड्रॉथ को लॉन्च किया गया है, I N S Androth, ठीक है, और डी इज एब्सोल्युटली करेक्ट। अगला सवाल है, Indian Grand Prix athletics event में 200 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक किसने अपने नाम कर लिया है? तो साथियों इसमें हिमा दास ने स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, बिहार का 111वां स्थापना दिवस किस तारीख को मनाया गया है? 11वां स्थापना दिवस किस तारीख को मनाया गया है? तो भैया हर वर्ष की तरह <laughs> 22 मार्च को यह दिवस मनाया गया है और 1912 में ये बना था और 111वां स्थापना दिवस अभी मनाया गया है। आगे प्रश्न होगा कि S F S F championship 2023 संस्करण 21 जून से 3 जुलाई 2023 तक किस शहर में आयोजित किया जाएगा? किस शहर के अंदर इसका आयोजन होगा? साथियों it is proposed to be held in Bengaluru और 3 जुलाई को होगा, अभी हुआ नहीं है। All India Open badminton championship में पुरुष एकल का खिताब किसने अपने नाम कर लिया है? बैडमिंटन चैंपियनशिप ने, तो इनका नाम है सी सॉरी ली सी फेंग, ली सी फेंग, जो कि ली सी फेंग ने इसमें जीत दर्ज करी है। और अगला सवाल है, नई दिल्ली में women and men India 2022 का 24वां संस्करण किसने लॉन्च किया है? 24वां संस्करण किसने लॉन्च किए हैं? उस संस्था का नाम क्या है? तो उसे लॉन्च करने का काम किया है इंद्रजीत सिंह राव ने, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। अगला प्रश्न है कि मार्च विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस किस इक्कीस मार्च को मनाया जाता है? इस वर्ष इसका थीम क्या रखा गया था? इस वर्ष इसका थीम क्या रखा गया था?
तो इस वर्ष का थीम था student with us not for us. चलिए आगे सवाल होगा, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? वन दिवस प्रतिवर्ष, तो वन दिवस प्रतिवर्ष 21 मार्च को मनाया जाता है। और <clears throat> थीम वगैरह सब है, वन और स्वास्थ्य, फॉरेस्ट एंड हेल्थ इस वर्ष का थीम भी था। तो ये तमाम जानकारी <clears throat> आपको यहाँ से मिल रहा है। नेक्स्ट हम लोग अभी टोटल 140 क्वेश्चन हो चुका है, 140 सवाल हम लोगों ने देख लिया है। हम लोग क्वेश्चन पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, फालतू की बातें नहीं कर रहे हैं। हाँ बहुत अच्छा। सुभाष, अर्चना, साकेत, चांदनी, उपेंद्र, अभिषेक, संगीता, सभी लोग जमे हुए हो, मजा आ रहा है। गौरव, अनुष्का, वरुण, अनु राय, खुशबू। अब छुट्टी सर, एक सेट और लगा लो, अभी नहीं, एक दो सेट, दस मिनट और। हाँ अभी ग्यारह बज के बीस मिनट हो रहे हैं, एक दो सेट और। आ, कौन डिस्टर्ब कर रहा है क्लास? रुको तो मैं कमेंट पढ़ता हूँ जरा, उसको पता है किस क्लास में है वो, किस क्लास में वो पता है? कोई फालतू कमेंट नहीं करना, हाँ बिल्कुल फालतू कमेंट नहीं करो। मेरे नीचे ही कोई क्लास चल रहा होगा, वहां पे चल जाना, वहां पे जितना फालतू कमेंट करना करते रहना। मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूं बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। और जिंदगी अपनी और बाकियों की क्यों खराब करोगे? दुनिया में ऐसे ही गंदे और बुरे लोग और एहसास भरे हुए हैं। हाँ तो सही जगह अपनी ऊर्जा लगाइए, कुछ सीख जाओगे तो नाम होगा जग में आपका, आपके पेरेंट्स का। ऑल राइट, अगला सवाल है स्टूडेंट कि भोपाल आईएसएसएफ, इस प्रश्न को पढ़ोगे जल्दी से बनाने का प्रयास करिएगा। नहीं नहीं अनुपमा, कोई कुछ बोले बच्चे आप अपना बकवास नहीं करो ना, मुझे आपसे भी या किसी भी बच्चे से कोई बकवास नहीं चाहिए, है ना। बिल्कुल पढ़ाई पे ध्यान दीजिए।
और कोई अगर कुछ लिखता है तो उसको लिखने दो, इवन आप भी कुछ लिखते हो तो बाकियों को उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए। चलिए, विश्व कप शूटिंग चैंपियनशिप तीसरे दिन पुरुषों में 10 मीटर राइफल स्पर्धा में किसने जीत दर्ज करी है, ये आपको बताना है। तो साथियों इसमें रुद्राक्ष पाटिल ने जीत दर्ज किया है। राइट और रॉन्ग? सही है। अगला प्रश्न होगा कि वायु प्रहार अभ्यास कब हुआ था? वायु अभ्यास प्रहार साथियों ये कब हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है मार्च के दूसरे सप्ताह के अंदर, इंडियन आर्मी के द्वारा ये अभ्यास हुआ है। नेक्स्ट है कि उत्सव आयोजित करने के लिए कौन से संगठन ने राष्ट्रीय संस्थान के साथ सहयोग कर रहा है उत्सव आयोजन करने के लिए? तो साथियों ये तीनों संस्थाएं मिलकर के इसका आयोजन करेंगे, तीनों सहयोग कर रहे हैं। D is right answer. Next है, जी ट्वेंटी अध्यक्षता में पहली व्यापार और निवेश कार्य समूह का आयोजन कहां पर किया जाएगा? चलिए, जी ट्वेंटी अध्यक्षता में साथियों पहली व्यापार और निवेश कार्य समूह का बैठक कहां पे आयोजित किया जाएगा? जल्दी से कमेंट करेंगे। तो इट व्यापार का बात है ना, तो मुंबई ही होना चाहिए, मुंबई ही है। आगे प्रश्न होगा कि वाराणसी उत्तर प्रदेश में वन वर्ल्ड टीबी समिट किसने संबोधित किए हैं? तो साथियों इसे संबोधित किए हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। अगला प्रश्न होगा, विश्व का तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश कौन बन गया है? तो तीसरा तो ऐसे नहीं पूछा जाएगा ना, जब भारत बनता है तभी इस तरह से आपको ढूंढ के सवाल पूछे जाते हैं। India is absolutely right answer. आगे प्रश्न होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 march 2023 को किस शहर में वन वर्ल्ड टीबी समिट को संबोधित किया है? क्वेश्चन वही है, केवल घुमा के पूछा गया है, वाराणसी में। अगला सवाल है, एलिवेट एक्सपो, एलिवेट एक्सपो छब्बीसवें संस्करण किस शहर में आयोजित हुआ है साथियों? इसका आयोजन किस शहर के अंदर हुआ है? जल्दी से कमेंट करेंगे। तो इसका आयोजन हुआ है दुबई के अंदर। एंड नवीन गडकरी जो नितिन गडकरी हैं उनका मंत्रालय से रिलेटेड है। तो अगला सवाल है, mission life style for environment किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इसको शुरू किया है? तो साथियों इसे आसाम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा के द्वारा शुरू किया गया है। अगला प्रश्न होगा कि ग्रीन पोर्ट और शिपिंग, ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? सॉरी, कहां पर किया गया है? तो किसने किया है? सर्बानंद सोनोवाल हो जाएंगे। सवाल आपसे कि कहां पर किया गया है, तो इसका इनॉग्रेशन गुरुग्राम में हुआ है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है आपको। And Gurugram is absolutely right. Next है, ब्रजेश दामानी को हराकर एशियन बिलियर्ड बिलियर्ड्स 2023 का खिताब किसने अपने नाम कर लिए हैं? भैया इसे पराजित करके इस खिताब को अपने नाम कर लिया है।
इस खिताब को अपने नाम कर लिया है पंकज आडवाणी ने, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहे हैं। अगला प्रश्न, national institute of urban affairs किस शहर में पहला अर्बन क्लाइमेट्स फिल्म फेस्टिवल आयोजित करने जा रहा है? साथियों इसका आयोजन होगा नई दिल्ली के अंदर, ऑप्शन नंबर ए। और अगला प्रश्न फिर से हमारे सामने है कि अजन्मे बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जिन बच्चों ने अभी तक जन्म नहीं लिया है, जिन बच्चों को जन्म से पहले मार दिया गया है, तो साथियों इन बच्चों के लिए भी एक दिवस मनाया जाता है हर वर्ष 25 मार्च को। और दुनिया में ना जाने ये जो क्रूरता है, क्यों गर्भपात जिसको बोलते हैं ना, एबॉर्शन, बड़े स्तर पे होता है पूरी दुनिया भर में। और अल साल्वाडोर ने उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी शुरुआत करी थी मनाया जाना, अनबॉर्न बेबी डे के तौर पे इसे मनाते हैं। आगे जानकारी होगा, पर्यावरण जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने national centre for sustainable coastal management की पहली बैठक कहाँ पे आयोजित किया है? कोस्टल साथियों तटीय क्षेत्रों के बैठक है ये, तो तटीय शहरों के अंदर ही कोई ना कोई शहर होगा, तो पहचानो कि वह कौन सा शहर है। तो यह बैठक उस तटीय राज्य में नहीं हुआ बल्कि नई दिल्ली के अंदर ही हुआ है। अगला प्रश्न है, बिल्ड ऑन ऑपरेट मॉडल पर अपने प्रतिष्ठानों में ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट स्थापित करने के लिए किस कंपनी ने भारतीय सेना के साथ समझौते किए हैं? भारतीय सेना के साथ समझौते करने वाला शहर कौन सा है, कंपनी कौन सी है? तो साथ में ये एनटीपीसी है। नेक्स्ट होगा, किस राज्य ने 817.12 करोड़ रुपए की परियोजना के लिए फ्रांसीसी विकास एजेंसी फ्रैंकिस डे डेवलपमेंट के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? उस कंपनी का नाम क्या है? तो भैया उस कंपनी का, सॉरी उस राज्य का नाम है हिमाचल प्रदेश। मुख्यमंत्री वहां के देख रहे होंगे सुक्खू साहब को, तो उन्होंने इस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आगे बढ़िएगा, अपनी ऋण चुकौती सुविधा को मजबूत करने के लिए किस भुगतान सेवा ने भारत बिल पे के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? अपना बिल पेमेंट वेमेंट करने के लिए भारत बिल पे के साथ अमेजॉन पे ने समझौते किए हैं। आगे बढ़िएगा, स्टारबक्स के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारतीय रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं और अच्छी बात है भाई, रुकना भी नहीं चाहिए। तो one of the biggest MNC in the world Starbucks को लक्ष्मण नरसिम्हन इसको ऑपरेट करेंगे, हेड इसे अपॉइंट किया गया है। निम्नलिखित में से किस कंपनी ने ओपन एआई डेल ई द्वारा संचालित बिंग इमेज क्रिएटर पेश करने की घोषणा करी है?
ओपन एआई के साथ बिंग क्रिएटर। तो साथियों इसे पेश करने की घोषणा माइक्रोसॉफ्ट ने किया है, दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी। अगला सवाल है कि जी ट्वेंटी पर्यावरण जलवायु अस्थिरता कार्य समूह की दूसरी बैठक 27 से 29 मार्च को किस शहर के अंदर होना है? It is propose to be held in which city? तो साथियों इसका आयोजन गांधीनगर गुजरात के अंदर होगा and B is right answer. तो ये तमाम महत्वपूर्ण सवाल है जिसको आप लोगों ने देखा अभी, और लाइक करने में पता नहीं कितने पैसे आपके कटते हैं। मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूं बच्चे, लाइक जरूर से जरूर करिए सेशन को, क्योंकि आप लाइक करोगे तो उसके रेस्पॉन्स यूट्यूब को अच्छा जाता है, वो फिर बाकी लोगों तक इस वीडियो को रिकमेंड कर देगा। नहीं लाइक करोगे तो गलत चीज़ें फैल जाएंगी दुनिया में। अभी आपकी जिम्मेवारी है कि आप दुनिया में गलत चीज़ें फैलाना चाहते हैं या अच्छी चीज़ें, आप हमें बताओगे कि आप क्या चाहते हैं। कल यूपी पीसीएस का पेपर है स्टूडेंट, और यूपी पीसीएस में पेपर वन जो है ना, जीएस पेपर वन, उसका फुल एनालिसिस डिस्कशन वीडियो आएगा। आप सभी बच्चे इसे ज्वाइन कर सकते हैं चौदह तारीख को शाम चार बजे, और इसमें यूपी पीसीएस के टॉपर्स दिव्या सिकरवार इसमें आपसे डिस्कशन करेंगे। अनअकैडमी पे चल रहा है चालीस परसेंट का डिस्काउंट ऑफर। कितने परसेंट का भाई? तो चालीस परसेंट का। ये ऑफर का सबसे आखिरी दिन है, अभी अगले तीस मिनट में ऑफर खत्म हो जाएगा। तो जो बच्चे अभी अनअकैडमी प्लस पे हो, अच्छी बात है, नहीं है तो प्रयास करिए अगले तीस मिनट के अंदर ये ऑफर का लाभ ले लो, जहां पे आपको छः हज़ार में एक साल का कोर्स मिल जाएगा अनअकैडमी पे। पूरा एक साल पढ़िए, छः हज़ार के आसपास पैसे लगेंगे और आपको पीटी मेंस की पूरी तैयारी। उसी प्रकार से दो वर्ष का जो कोर्स है इसको प्राप्त कर सकते हैं आप अनअकैडमी पे महज पचहत्तर सौ कुछ रुपये में। तो अनअकैडमी के इस बेहतरीन ऑफर का खूब लाभ उठाइए। अगर आप शिक्षक बहाली की तैयारी में लगे हैं तो एक हज़ार उनचालीस रुपये का कोर्स है। शिक्षक बहाली का जो बैच है उसके लिए पंद्रह तारीख से नई क्लास स्टार्ट हो रही है, और अमीन असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर इत्यादि के लिए भी कोर्स है। बीपीएससी प्रीलिम्स के लिए स्टूडेंट मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे में सेपरेट बैच है, टारगेट सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी। और विजय पथ सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी का प्रीलिम्स का बैच भी हमारे पास है उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो इन बैचेस को जरूर एक्सेस करिए। हिंदी इंग्लिश माध्यम में पॉलिटी और इकोनॉमिक्स बिहार स्पेसिफिक जीएस, इसके भी सेपरेट क्लासेज आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो आ, मुझे पूरा भरोसा है कि आप इस सेशन को खासा एंजॉय किए होंगे। और अगर आप पहली बार क्लास में हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप सभी बच्चे, आप सभी बच्चे, हाँ, आ, तो आप सभी बच्चे इस बात का खासा ख्याल रखना कि सुबह की जो क्लास है उसमें ज़रूर से ज़रूर आप लोग जुड़िए सुबह सात बजे, जहाँ पे हम लोग हर दिन टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस देखते हैं। सुबह सात बजे सो के उठो, मोबाइल फ़ोन उठाओ, यूट्यूब पे आओ और बीस क्वेश्चन, जैसे रोटी दाल चावल सुबह सुबह खाते हो ना नाश्ते में, वैसे बीस प्रश्नों के साथ अपने दिन की शुरुआत करिए। एक बड़ी सी टीम है जो आप में से मतलब डेढ़ दो सौ बच्चे लगातार उसमें जुड़ते हैं, बाकी तो रिकॉर्डेड देखते हो। तो प्रयास करिएगा लाइव जुड़ने का। हाँ, बहुत मजा आता है सुबह की क्लास में, इवन मुझे भी। वहाँ पे बीस नए सवाल और बीस प्रीवियस डे के क्वेश्चंस जो होते हैं, टोटल चालीस प्रश्नों को हम लोग हर दिन देख रहे हैं, हर दिन सुबह सात बजे। आप लोग वापस में लड़ाई नहीं करिए, हाँ, वापस में बिल्कुल लड़ाई नहीं करो, आप पढ़ने वाले बच्चे हो। आ, अनु लिख रहे क्लास तो अच्छा था सर, बस कुछ लोग, देखिए आप कुछ लोगों के चक्कर में रहिएगा तो हर जगह ऐसे लोग मिल जाएंगे। तो हमेशा मैं कहता हूं कि आप अपने लक्ष्य पे फोकस बनाए रखिए, आसपास वाले लोगों पे ध्यान दीजिएगा तो फिर मतलब कुछ जवाब ही नहीं है। कुछ भी बोलोगे, अभी मैं भी बोलूंगा चार बात तो हो सकता है उधर से दो बात और रिप्लाई आ जाए। तो मैं इन चीज़ों में ना पढ़ता हूँ ना मैं आपको पढ़ने का सलाह दूंगा। आप और हम अपना अपना काम करेंगे और अच्छे से काम करेंगे। हाँ, हमें इस बात का पूरा भरोसा है कि जब अच्छे से हम लोग काम करने का कोशिश करेंगे तो हमें आसपास में जो नकारात्मक चीज़ें हैं वो नहीं दिखनी चाहिए। हमेशा हमारा फोकस अपने लक्ष्य पे होना चाहिए। Good night, good night to all of you guys, और टेक केयर, बाय बाय। और आप सबको मैं टेलीग्राम पे इसका लिंक शेयर का PDF वगैरह में डाल दूंगा पूरे मंथ का, आप लोग वहां से इसे कलेक्ट कर लेना। हाँ चलिए, good night to all of you, take care, bye bye. ख्याल रखिए अपना, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए।